नमस्कार। कोविड की समस्या अभी खत्म नहीं हुई थी कि बच्चों में नई बीमारी MIS-C आ गई। इस बीमारी से बच्चों के हृदय, फेफड़े, गुर्दे, आंतें, मस्तिष्क और आंखों पर असर हो सकता है। अमेरिकी शोधकर्ताओं के मुताबिक MIS-C होने पर कुछ बच्चों में गर्दन के दर्द, शरीर पर दाने होना, आंखों का सुर्ख होना और लगातार थकान रहने जैसी शिकायतें भी देखी गई हैं। नमस्कार, मैं Manish Pandey सरल भारत में आपका बहुत-बहुत स्वागत करता हूं। ऐसी ही एक घटना हुई है चार साल के अमन के साथ। जी हां, अमन को आनन फानन में गाजियाबाद उत्तर प्रदेश के एक निजी अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा। डॉक्टरों का कहना था कि बिना वक्त खराब किए उसे इलाज के लिए बच्चों के आईसीयू में भर्ती करना होगा। डॉक्टरों को अमन की रिपोर्ट्स में कुछ असामान्य गड़बड़ियां दिखाई दी थी, जिन्हें लेकर वो बहुत चिंतित थे और ये गड़बड़ियां थी नई बीमारी MIS-C की। अमन की मां पूजा बताती हैं कि उनके बेटे को करीब दो सप्ताह से हल्का बुखार लगभग निन्यानवे डिग्री था, आंखों में खुजली की शिकायत थी और अस्पताल पहुंचने से पहले उसने पेट में दर्द की शिकायत शुरू की थी। इनके अलावा उनकी बाकी गतिविधियां सामान्य थी और शारीरिक रूप से कोई अन्य परेशानी नहीं दिख रही थी। लेकिन जब अस्पताल में अमन के पिता को सूरज को डॉक्टरों ने बताया कि एक संक्रमण की वजह से उनके बेटे के हृदय के एक भाग में सूजन, इन्फ्लामेशन आ गया है, तो वे हैरान रह गए। डॉक्टरों ने कहा कि अमन को MIS-C नामक समस्या है। दुनिया के सबसे मशहूर मेडिकल जर्नलों में से एक द लैंसेट के अनुसार बच्चों में होने वाला मल्टी सिस्टम इंफ्लामेटरी सिंड्रोम यानी MIS-C एक ऐसा गंभीर रोग है जिसे फिलहाल COVID-19 सार्स कोविड टू से जोड़कर देखा जा रहा है। इसकी पूरी घटना हम आपको बताते हैं। अमन के बीमार पड़ने से पहले पूरा परिवार coronavirus से संक्रमित हुआ था। मई के दूसरे सप्ताह में ही पूरे परिवार ने इलाज के बाद अपना आइसोलेशन पूरा किया था और सभी कोविड की जांच में नेगेटिव आ गए थे। कोरोना संक्रमण के दौरान परिवार के बाकी सदस्यों से अलग अमन को आंखों में इंफेक्शन के अलावा और कोई गंभीर लक्षण नहीं था। अमन की आरटीपीसीआर रिपोर्ट भी नेगेटिव थी, लेकिन एंटीबॉडी टेस्ट में अमन के शरीर में पर्याप्त मात्रा में कोविड की एंटीबॉडी मिली थी। डॉक्टर अजीत ने बताया कि जैसे जैसे लोग कोरोना से ठीक हो रहे हैं, बच्चों में MIS-C के केस बढ़ रहे हैं। यह मुख्यतः कोरोना संक्रमण के बाद की परिस्थिति है। हालांकि बच्चों में MIS-C अभी रेयर है, अभी बहुत ज्यादा लोगों को इसके बारे में पता नहीं है, लेकिन जिन बच्चों को यह हो रहा है उसकी वजह का अब तक पता नहीं लगाया जा सका है। क्योंकि इस बार की लहर में कोरोना संक्रमण का घनत्व काफी ज्यादा रहा, इसलिए बच्चों के मामलों में काफी संख्या में ये ऐसे केसेस आए हैं। डॉक्टर अजीत कुमार के अस्पताल में बच्चों के छह आईसीयू बेड हैं और अधिकांश पर MIS-C के मरीज हैं। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार दिल्ली राजधानी क्षेत्र में अब तक इस बीमारी के लगभग दो सौ मामले दर्ज किए गए हैं।
समाचार एजेंसी एनआईए के अनुसार भारत के अलग-अलग राज्यों में बच्चों को हो रहे मल्टी सिस्टम इंफ्लामेटरी सिंड्रोम को लेकर चिंता है। इस बारे में Indian Academy of Paediatric Intensive Care ने बताया है कि पिछले कुछ दिनों में MIS-C के मामले बढ़े हैं। संस्थान के मुताबिक MIS-C के मामलों में अचानक उछाल देखा गया है, जिससे 4 से 18 साल के वो बच्चे प्रभावित हो रहे हैं जिन्हें कोरोना हो चुका है। हालांकि कुछ मामलों में 6 महीने के बच्चों में भी इस बीमारी का असर देखा गया है। कैसे करें MIS-C की पहचान? यह बहुत बड़ी समस्या है कि बच्चे जो बोल नहीं पाते या जो बता नहीं पाते उनके अंदर इसकी पहचान कैसे की जाए। अमेरिकी संस्था Centers for Disease Control and Prevention CDC मई 2020 से इस बीमारी का अध्ययन कर रही है। अमेरिकी संस्था के अनुसार इस बीमारी से बच्चों के हृदय, फेफड़े, गुर्दे, आंतें, मस्तिष्क और आंखों पर असर हो सकता है। अमेरिकी शोधकर्ताओं के मुताबिक MISC होने पर कुछ बच्चों में गर्दन के दर्द, शरीर पर दाने होना, आंखों का सुर्ख होना और लगातार थकान रहने जैसी शिकायतें भी देखी गई हैं। इसलिए जब तक COVID-19 की समस्या पूरी तरीके से ठीक नहीं हो जाती है, आपको अपना और अपने बच्चों का, अपने पूरे परिवार का अच्छे से ख्याल रखना है, कोई लापरवाही नहीं करनी है। फिर मिलते हैं एक ऐसे ही नए विषय को लेकर, एक नई जानकारी को लेकर। तब तक आप बने रहिए Saral Bharat News के साथ, देखते रहिए सरल भारत। यह जानकारी आप तक मेरे द्वारा पहुंचाई गई। फिर मिलेंगे जल्द ही, तब तक दीजिए मुझे Manish Pandey को इजाजत। नमस्कार।